दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों घर में आप बहुत सारे काम कराते हैं और यहाँ पे क्या है कि अगर छोटी-छोटी बातों का आप ध्यान नहीं रखते हैं तो बहुत बड़ा खामियाजा भुगन भुगतना पड़ता है। दोस्तों अभी गर्मी काफ़ी ज़्यादा है, नॉर्मल टेम्परेचर 25 से 30 डिग्री तक में हम काम कराएं तो वो बेटर होता है, लेकिन अभी क्या है कि अभी 35 से 40 डिग्री 45 डिग्री तक का टेम्परेचर है। अब यहाँ देखिए, यहाँ गलती क्या हुई है, आप देख रहे हैं मैं plaster आपको इस कमरे में दिखा रहा हूँ। यहाँ जो plaster है वो सारा क्रैक कर गया है। अब ये दोस्तों गलती हुई के कैसे है और आपको कैसे इस चीज़ को ध्यान रखना है कि आप जो plaster करा रहे हैं उसमें क्रैक नहीं आए। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे plaster किया जा रहा है, ठीक है। अब plaster करने से पहले दो से तीन चीज़ों को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है, वो चीज़ आप इस वीडियो में जान लीजिए, वरना यहाँ जैसे आप देख रहे हैं कि नीचे से ये लाइनिंग लाइनिंग आपको श्रिंकेज क्रैक दिख रहा है और जितना बड़ा ये रूम है पंद्रह फीट का, ऊपर का आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हेयर लाइन क्रैक यानी दरार आपको दिख रही है, पूरी की पूरी ये plaster यहाँ पे फट गई है। अब दोस्तों क्या है कि ये आपके काम को दिखाता है कि यहाँ पे कितने घटिया तरीके से काम किया गया है या फिर आपने उस चीज़ को ध्यान नहीं दिया है। तो यहाँ जो मैं तीन बातें बता रहा हूँ उसमें पहला जो आपको काम ये करना है कि जब भी आप plaster कराएं, जिस भी दीवार पे आप plaster करा रहे हैं, आप उसमें कम से कम तीन से चार दिन पहले से तराई मारना स्टार्ट कर दें। दोस्तों गर्मी काफ़ी है, तीन से चार दिन तक आप तराई मारें। आप plaster से एक दिन पहले, यानी कि एक दिन पहले और ठीक plaster से पहले भी आपको पूरी दीवार तर करनी है। उसमें इतना आप तर कीजिए कि पानी उसमें से नीचे से ऊपर तक टपकता हुआ आपको दिखाई दे। जब आप हाथ उस पर डाल के चेक करें तो आपके हाथ में पानी आना चाहिए। तो दोस्तों पानी का आपको प्रॉपर ख्याल रखना है। पानी में अगर आप कोताही करेंगे तो पक्का आपका जो यहाँ पे जैसे plaster में क्रैक देख रहे हैं वैसे ही क्रैक आपके घर में भी आएगा। एक तो रहा पानी का तराई का, यानी कि हमें गर्मी में कम से कम अगर आप और जल्दी शुरू कर देते हैं पाँच से छः दिन पहले तो और अच्छा है, वरना अगर आपके पास टाइम नहीं है तो, तो दो से तीन दिन, एक एक से दो दिन तक पहले से भी आप तराई शुरू कर सकते हैं। तराई का आपको मतलब ईंट की दीवार पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जैसा आप देख रहे हैं कि यहाँ टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है। उसके बाद दूसरा काम क्या करना है कि आपको जिस दिन आप plaster करें तो उस दिन पहले तराई करने के बाद आप उसके सीमेंट स्लरी यानी जो घोल होता है वो घोल ज़्यादा मोटा और ज़्यादा पतला नहीं करना है, मीडियम घोल बनाना है। जितना आपका आप जब घोल मारते हैं दीवार पे तो वो चिपक जाए। अब घोल मारने से ये होता है कि जब आप उस पर मसाला चढ़ाएंगे तो उसमें बॉन्डिंग बनाता है और मसाला जो plaster का मसाला होता है वो आपके उसमें दीवार में चिपकता है। थर्ड चीज़ हमें ये करना है कि जो हम मोर्टार बनाएंगे दोस्तों, मोर्टार आपको उतना ही बनाना है जितना कि आधे से एक घंटे में यूज हो जाए। और मसाले, plaster के मसाले के लिए दोस्तों कभी भी आप पीपीसी सीमेंट का इस्तेमाल करिए गर्मी के दिन में। अगर ओपीसी सीमेंट जो मार्केट में अब तो मिलती नहीं है, अगर आप इस्तेमाल करते हैं कहीं पे भी तो उसमें बहुत जल्दी श्रिंकेज क्रैक आएगा, क्योंकि दोस्तों सीमेंट में आप जानते हैं कि उसमें रिएक्शन बहुत जल्दी होता है, उसमें हाइड्रेशन काफ़ी ज़्यादा होता है।
तो एक तो सीमेंट ऐसा ही गर्म होता है, ऊपर से इतना ज़्यादा टेम्परेचर, जैसे ही आप मसाला मिलाएंगे तो अगर ओपीसी सीमेंट इस्तेमाल करेंगे वो तुरंत जल्दी सेट भी होता है। और दीवार पे आप मारते हैं तो इतना ज़्यादा पानी वो चाहिए ओपीसी सीमेंट को कि आप अगर उतना पानी नहीं दे पाते हैं दस सात दिन तक तो उसमें पक्का आपको देखिएगा अगले दिन क्रैक आ जाता है। और पीपीसी सीमेंट अगर आप लगाते हैं तो इसमें भी आपको गर्मी काफ़ी है ये अभी, तो पीपीसी सीमेंट में थोड़ा सा यही होता है कि आपका जो हाइड्रेशन का रिएक्शन होता है सीमेंट में वो थोड़ा स्लो हो जाता है, तो उसमें हमें थोड़ी सी आराम मिल जाती है। हमें दिन में जैसे कि plaster के बाद एक से दो बार भी, दो बार हम पानी मार देते हैं सुबह और शाम में, और सात दिन से दस दिन तक आपको पानी मारना है उसमें, तब जाके उसमें क्रैक नहीं आता है। यानी कि वो पीपीसी सीमेंट थोड़ा बहुत हमारे लिए अच्छा होता है कि उसमें क्रैक जो होता है वो थोड़ा स्लो हो जाता है, यानी कि रिएक्शन थोड़ा स्लो हो जाता है। तो मैं आपको बता रहा था कि जो मसाला मिलाना है वो मसाला आपको उतना ही मिलाना है कि एक घंटे में यूज हो जाए, क्योंकि उससे ज़्यादा अगर आप रखते हैं, गर्मी टेम्परेचर ज़्यादा है और एक तो सीमेंट में से हीट निकलता है तो जल्दी आपको मसाले को सुखा देता है। तो इसलिए आपको करना क्या है कि आधे घंटे में मसाला यूज कर लीजिए और उसके बाद अगर बच जाता है मान लीजिए कोई reason से, तो जब भी आप मसाला उसको आप लगाएँ दीवार पर तो पहले उसमें पानी चेक कीजिए, पानी उसमें डालिए प्रॉपर, दोबारा सीमेंट थोड़ा सा डाल के उसको मिक्स करके अच्छे से एक चार या एक पाँच रेशियो के, यानी एक अगर तसला यानी तगाड़ी आप सीमेंट ले रहे हैं तो पाँच तगाड़ी उसमें आपको बालू लेना है और उसको मिक्स करके या फिर आप दीवार पे लगाएं। दोस्तों पीपीसी सीमेंट बहुत सारे हमारे अभी मार्केट में अवेलेबल होता है, जैसे कि आप यहाँ पे जेके का मैं सीमेंट पीपीसी लगा रहा हूँ, नॉर्मल जो मार्केट में मिलता है, अल्ट्राटेक का जो नॉर्मल सीमेंट मिलता है आप वो यूज कर सकते हैं, सीरी का सीमेंट मिल सकता है, कोई भी पीपीसी आजकल जितने आपके नियर बाई डीलर होते हैं सबके पास पीपीसी सीमेंट होता है, आप वो यूज कर सकते हैं plaster के लिए, बहुत अच्छा होता है। अब यहाँ पे जो तीसरा चीज़ होता है, आपने तो plaster कर लिया, लेकिन उस plaster के बाद अगर टेम्परेचर अभी जिस हिसाब से गर्मी पड़ रही है दोस्तों, अगले दिन यानी ठीक आप कोशिश ये करें कि आठ से दस या बारह घंटे बाद आप उस पर पहले plaster पे हल्का हल्का पाइप से पानी से छिड़काव करें और उसके बाद ठीक जब थोड़ा सा आप देखें कि वो plaster सेट हो गया है, यानी बारह से चौदह घंटे बाद गर्मी के दिन में दोस्तों आपको कम से कम शुरू के पाँच चार से पाँच दिनों तक तीन बार उस पर तराई करना है, सुबह में, दोपहर में और शाम में। तराई इतना करना है कि जब ऊपर से आप पानी मारते हैं तो वो इतनी दीवार भींग जाए कि नीचे तक पानी आए, दीवार आपकी पानी सोखे नहीं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं पानी तुरंत सूख जा रहा है, तो पानी सूखे नहीं, उस पर हाथ मार के आपको चेक करना है कि जब आप हाथ से टच कर रहे हैं तो आपके हाथ पे पानी आ रहा है कि नहीं। और अगर नॉर्मल दिन में आप कर रहे हैं तो नॉर्मल दिन में आप मुश्किल से दो बार सुबह और शाम में कर दें तो वो चलता है। शुरू में आप पाँच दिन तक से दो टाइम कर दें और उसके बाद पाँच से जो सात आठ दिन तक है वो आप एक टाइम किसी टाइम कर सकते हैं। लेकिन गर्मी के दिन में दोस्तों शुरू के चार से पाँच दिन आपको तीन टाइम तराई करनी है और उसके बाद पाँच से लेके या दस से बारह दिन यानी कि कम से कम दस दिन आपको तराई करनी है। तो पाँच से जो दसवें दिन है वो दोस्तों कम आपको दो बार सुबह और शाम में तराई करनी है और तराई का बहुत अच्छा ध्यान रखना है।
दोस्तों, तराई में सीमेंट के मिक्सिंग में और कौन सा सीमेंट आप इस्तेमाल कर रहे हैं, और तीसरा चीज़ कि आप जो है plaster से पहले कितना दिन तराई कर रहे हैं, दीवार को कैसे तराई कर रहे हैं, ये इसी चीज़ पे डिपेंड होता है कि आपका जो है plaster क्रैक करेगा कि नहीं करेगा और आपका इसमें पैसे का नुकसान होगा या नहीं होगा।